हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु निगम ठककर रेसिपीज, आजे हुँ तमारामा टेक रेस्टोरंट ट्रायल सबजी नी रेसिपी लेने आवे छुँ, मित्रो अत्यारे कोरोनानी महमारी ना कारणे आपने बारनु खावानू तेमज रेस्टोरंट मा जमवा जवानू टारता हो तो वीडियो ने स्कीप करया वगर एंड सुधी अवश्र जोजो तो रेसिपी नी शरुवात करिये पालक आलू कैपसी कम सबजी बनावा माटे में बसो 50 ग्राम पालक नी बाजी लिदी छे तैने पानी थी सर्खी लिते दोई लिदी अती त्यार बात तैने जिना टुकड जारे पन तमे आ सबजी बनावो त्यारे फ्रेश पालक नो जो उप्योग करवो अवे पालक नी बाजी ने ब्लांच करवा माटे गैस पर एक तपेली मा बै गलास येटलू पानी गरम करवा माटे मुक्यू छे तैमा एक टी स्पून खाण उमेरी शू जारे पन तमे कोई लीली बाजी ने पाणी मा ब्लांच करता हो अत्वा तो बॉयल करता हो त्यारे पाणी मा जो थोड़ी मात्रा मा खाण उमेरवा मा आवे तो बाजी ब्लांच थाया पछी तैनो कलर एक्तम सरस ग्रीन रहे छे पाणी गरम थाई गयुँशे, तेमा समारेली पालक नी बाजी एड करी छू बाजी ने ब्लांच करती वक्ते वासन उपर डाकन न डाकवू, जो डाकन डाकशो तो पन बाजी नो रंग बदलाई जशे अत्यारे आपने 800 ग्राम पालक नी बाजी लिदी छे, आटली पालक नी बाजी मां थी 3 व्यक्तिने 100 करी शकाये तेटली कॉंटिटी मां सबजी तैयार थशे पालक मां विटामीन अने पोशक तत्वो सारा प्रमाण मा रहेला होई छे, आ सीवाई तेमां फाइबर नू प्रमाण पन उचू होई छे, जे शरीर नू पाचन तंत्र मजबूत बनावे छे पालक प्लांच थाये त्यां सुधी आपने सबजी बनावा माटे नी ग्रेवी तैयार करीशू, ग्रेवी बनावा माटे मैं 2 नंग मीडियम साइज ना टामेटा, 2 इंच आदू नो टुकडो, जेने छोली ने रिदू छे, अने 5 नंग लीला मर्चा लिदा छे हवे एक मोटो मिक्षल जाल लई, तेमा टामेटाने मीडियम साइज ना टुकडामा समारी लईशू, आ ग्रेवी बनावती वक्ते तमे, पाका टामेटानी जग्याए, मार्केट मां जे काचा ग्रीन टामेटा मले छे, तैनो पन उप्योग करी शको छो मारी पासे ते टामेटा अवेलेबल नता, एटले आ रितना काचा पाका टामेटा में लिदा छे, टामेटा थोड़ा कडक होई, ते वाज लेवा हवे टामेटाने समारी लिदा बात, तेमा पांच नंग, लिला मल्चा एड करीशू, मल्चा ने पन आ रिते, मोटा टुकडा मा समारी लेशू तमने जो थोड़ी वदू स्पाइसी सबजी पसंद होई, तो एक थी बे नंग मल्चा वदू पन एड करी शको छो जो तमे कांदा आने लसंड एड करवा मांगता हो, तो आ ग्रेवी बनावती वक्ते तेमा एक मीडियम साइज नो समारेलो कांदो, औने चार्थी पांच करी लसंड एड करी शको छो हवे तेमा आपणे 2 इंच आदूनो टुकडो, जे मैं छोली ने राख्यू अतु, तेने पन आ रिते स्लाइस करी ने ओमेरीशू, औने आ त्रणे सामगरी ने मिक्सर मां क्रश करी ने तेनी ग्रेवी बनावीशू टामेटा, लिला मल्चा, अने आदूने मिक्सर मां क्रश करी लिदा बाद, अवे ग्रेवी बनीने तैयार छे, आ ग्रेवी नो कलर एक्तम सरस ग्रीन आव्यो छे, जो तमे पाका टामेटा नो उप्योग करशो, तो रेड ग्रेवी तैयार थशे पांच मिनिट सुधी पालक नी बाजी ने ब्लांच कर्या बाद, अवे गैसनी फ्लेम बंद करीशू, बाजी ने वधू समय माटे ब्लांच न करवी, अवे तैने एक काणावाडा वासर्मा काडी लेशू, जेती बदूज पाणी नित्री जाए ब्लांच करेली बाजी नी उपर एक ग्लास ठंडू पाणी रेडीशू, आरी ते ठंडू पाणी रेडवाथी पण बाजी नो कलर एकदम सरस ग्रीन रेशे ब्लांच करेली पालक नी बाजी थोड़ी ठंडी थाए, पची तैने एक मिक्सर जार मा लेशू, तमें जोई शको छो के तैनो कलर एकदम सरस ग्रीन रेशे हवे डाकन डाकी ने तैने मिक्सर मा क्रश करीने प्यूरी तयार करीशू पालक नी बाजी ने मिक्सर मा क्रश करया बाद तैने प्यूरी तैयार छे, तैने एकदम फाइन क्रश नथी करवानी, आर इतनी सैद दर्दरी रहे तेविज राकवानी छे जेती सबजी बनाव्या पची तैनू टेक्स्चर एकदम सरस गट रहे सबजी बनावा माटे गैस पर एक कडाई मां एक टेबल स्पून गी गरम करीशू गैस नी फ्लेम स्लो राकवी, तैमां एक टेबल स्पून तेल एड करीशू आ सबजी तमें फक्त गी मां के फक्त तेल मां पण बनावी शको छो आने तैनी जग्याए बटल नो उप्योक पण करी शको छो अवे गी अने तेल थोडू गरम थाए, पछी तेमां चप्ती हिंग गुमेरीशू अत्यारे आपने गरमाज उप्लब्द होई तेवी सामग्री नो उप्योक करी ने सबजी बनावी रहा छिए आ सबजी मां हिंगनो टेश कुबस सरसावे छे त्यार बाद आपने जे टामेटा, लीला मल्चा अने आदू नी ग्रेवी तैयार करी यती ते एड करीशू चाश दूर थाए अने ग्रेवी प्रोपर रिते कुग थाई जाए त्या सुधी तेने त्रण थी चार मिनिट माटे कुग करी शू वच्चे वच्चे तेने तावे था वडे हला अवतारेवू ग्रेवी कुग थाई जशे एटले आपने जे गी अने तेल उमेर्यू छे ते तेनी उप्पर आवी जशे त्रण मिनिट सुधी कुग कर्या बाद तमे जोई शको छो के ग्रेवी माथी गी अने तेल छुट्टू पड्यू छे आ स्टेज पर तेमा एक नंग मीडियम साइज नू समारेलू केप सि कम अड़ करीशू औने तेनी साथे एक नंग मीडियम साइज नू समारेलू बटाकु अड़ करीशू बटाकाने में 3 विसल थाए त्यान सुधी प्रेशर कुकर मा बाफी लिदा आता अने कैपसी कमने काचाज लेवाना छे आ सबजी मा तमें बटाकानी जग्याए पार बोईल करेला कौन अथवातो वटान आपन लई शको छो कैपसी कमने आपने 2 मिनिट माटे कुक करीशु तेने ओवर कुक नथी करवाना थोड़ा क्रंची रेशे तो तेनो टेस्ट वधू सारवावशे 2 मिनिट बाद कैपसी कम थोड़ा कुक थाए एटले तेमा तयार करेली पालक नी बाजी नी प्यूरी एड़ करीशु अने तेने सरखीड ते मिक्स करीशु अत्यारे शियारानी सीजन माँ दरेक प्रकारनी लिली बाजी हुबच फ्रेश अने सस्ती मरती होईचे तो आ सबजी तमें गरे अवश्च ट्राइकर चो आ सिवाई आपने पालक माथी पालक पनीर, पालक कौन केपसिकम, हैद्राबादी बिर्यानी, ग्रीन दाल फ्राइ वगरे रेसिपी बनावता जोईए छे तेमा हाफ टीस्पून पंजाबी गरम मसालो एड़ करीशु आ गरम मसालो पण अमे गरेज बनावेलो छे जेमा कांदा आने लसन नो उप्योग नथी करियो, जो तमारे तेनी रेसिपी जोईती होई, तो मने कमेंट करीने जरूर जणाव जो तेमा स्वाद प्रमाणे मीठू एड़ करीशु जारे पन आपने पालक नी सबजी गरे बनावता होईए त्यारे मीठा नो उप्योग खुबज प्रमाण सर करवो कारण के पालक नी भाजी मापन थोड़ी खारा शोई छे, एटले मीठू वदू नव पड़ी जाए, त्यानू खास ज्यान राखवू अवे सर्खीरी ते मिक्स करी ने सबजी माथी गी अने तेल चुटू पड़े, त्यान सुधी तेने स्लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करीशु आ सबजी बनावती वक्ते तमे कैपसी कमनी जग्याए, फणसी के फ्लावर नो उप्योग पन करी शको छो चार मिनिट सुधी कुक करे बाद आपने जे पालक नी प्योरी एड करी अती, ते सर्खीरी ते कुक थाई गई छे, अने सबजी माथी तेल अने गीपन छुटू पड़े, आरी ते बबल्स थवाल आगे एटले समझ वू, के सबजी बनीने तयार छे एकदम सरस सुगन दावी रही छे, अने मीडियम थीक कंसिस्टनसी नी, रेस्टोरन मां मड़े ते वीच ग्रीन सबजी बनीने तयार थे छे गेस नी फ्लेम बन करी शू, अने सबजी ने सव करी शू जो इनेच खावानू मन थे जाए, तेवी गर्मा गरम पालक आलू केपसी कमनी सबजी बनीने तयार छे तेने में पराठा अने मटर पुलाव साथे सव करी शे तो मित्रो तमें पन आ रेसीपी गरे अवश्च ट्राइ कर जो, अने रेसीपी दी रिलेटेर तमारा कोई प्रशन के मुझवन होई, तो तमें मने कमेंट सेक्षन मा पुछी शको छो जो तमने आ रेसीपी पसंद आवी होई, तो वीडियो ने लाइक करवानू न बुल्शो, तैने पो तना फ्रेंड्स अने फैमिली साथे शेर करो अने चैनल ने सब्सक्राइब करो अगर आप हमारी रेसीपी इस हिंदी पार्शा में देखना चाहते हैं, तो हमारी दूसरी यूट्यूब चैनल निगम के उजिन सब्सक्राइब करें, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है आवी अव नवी सरर तथा सात्विक रेसीपी जोवा माटे अमारी चैनल साथे जोडायला रहो, फरी मडी शू एक नवी रेसीपी साथे दन्यवाद